हेलो देश की जनता, और क्या हाल चाल है आप लोगों के। सबसे पहले दोस्तों आप सभी को बहुत बहुत thank you, बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि दोस्तों आपके प्यार और सपोर्ट की वजह से मेरे 2000 सब्सक्राइबर पूरे हो चुके हैं। तो दोस्तों ये छोटा सा अचीवमेंट मेरे लिए काफ़ी खुशी वाला है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों इसी तरह अपना प्यार और सपोर्ट आप बनाए रखेंगे। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे एक ऐसे प्रोडक्ट के बारे में कि आपको मजा आ जाएगा। तो दोस्तों आज का प्रोडक्ट अनबॉक्स करने से पहले मैं बचपन की एक थोड़ी सी याद ताजा करवाता हूं। दोस्तों बचपन में हम अपनी कॉपी में फ्रंट पेज पर लिखते थे, फूला गुलाब का कोई तोड़ मत लेना, कॉपी है BEROJGAR GYANi की कोई चोर मत लेना। इस तरह मतलब अपना नाम लिख के ये सब डायलॉग चेप दिया करते थे। उसके बाद दोस्तों क्या होता है कि मतलब हम हैं इंडियन। अब क्या होता है दोस्तों, हमारे घर में भाई साहब पड़ोसी है सब्जी मांगने, आज तो भैया पनीर बनाए, ए आंटी सब्जी दे दे करके मतलब सब्जी तो ले जाते हैं, फिर भाई साहब कटोरी देते ही नहीं है। मतलब भू-, हम भूल गए तो वो भी भूल गए, अब कटोरी भाई साहब दोबारा देते नहीं है तो हमारी कटोरी अपना रख लेते हैं। इसी तरह दोस्तों अगर आप ट-, मतलब ड्यूटी व्यूटी पे जाते हो और टिफिन साथ में लेके जाते हो तो आपके चम्मच गायब हो जाते हैं। अब उनका पता कैसे करेगा भैया आपके चम्मच हैं, या फिर आपकी जो भी इंपॉर्टेंट छोटी छोटी चीजें हैं भैया, तो अगर कोई ले जाए तो भैया कैसे ढूंढोगे। तो उसी का आज एक मतलब सस्ता चाइनीज जुगाड़ हमारे पास है दोस्तों। तो दोस्तों आज हम अनबॉक्स करेंगे एक चाइना का सस्ता सा माल जिसका नाम है एनग्रेव इट। एक्चुअली ये एक डिवाइस है, एक यंत्र है जिसकी वजह से हम अलग अलग मतलब सरफेसेस जैसे rubber हुआ, Metal हुआ या फिर कांच हुआ, तो इन सब पे हम मतलब अपना नाम हुआ या फिर जो भी कुछ आप लिखना चाहते हैं उखेर कर, मतलब जो परमानेंटली अगर आप स्टाम्प या मार्क लगाना चाहते हैं तो इससे कर सकते हैं। तो इसे हम अनबॉक्स करेंगे। और दोस्तों साथ में मैंने यहाँ पर कबीर सिंह का चश्मा रखा है, पावर बैंक रखा है, पेन ड्राइव रखी है, 20 का सिक्का रखा है, एक चाकू रखा है, एक वॉच रखी है, एक पेन रखा है और एक चार्जर और एक ये केस। और दोस्तों इन सभी पर हम एनग्रेव करके देखेंगे कि ये प्रोडक्ट कितना काम का है और क्या हमें ये लेना चाहिए या नहीं। तो सबसे पहले अनबॉक्स करते हैं। दोस्तों मैंने ये प्रोडक्ट अमेज़न से खरीदा है, तो उसका जो पाउच है वो तो मैंने हटा दिया। तो उसके साथ दोस्तों यहाँ पर एक फर्स्ट डी कार्ड करके कुछ ही आता है, इसमें और भी प्रोडक्ट इसके दिए हैं सस्ते सस्ते, क्यू आर कोड स्कैन करके और प्रोडक्ट के बारे में जानकारी ले सकते हैं। तो ये इनकी मतलब ब्रांडिंग का एक ऑप्शन दिया है और यहाँ पर लिखा है thank you for your business, मतलब ये बल्क में चीज़ें देते हैं और भी काफ़ी चीज़ें हैं इनकी। अब इसको साइड रखते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर एक क्यू आर कोड दिया है जिसको मैंने स्कैन करके देखा था। तो दोस्तों ये काम आता है मतलब इसके रिव्यू देने के लिए। तो दोस्तों ये प्रोडक्ट है यहाँ पर, तो सबसे पहले देख लेते हैं क्या-क्या यहाँ पर लिखा हुआ है। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर एनग्रेव इट करके इसका नाम है और यहाँ पर नीचे लिखा है the first easy way to protect your valuable. और सबसे मजेदार बात तो दोस्तों यहाँ पर लिखी हुई है, did you know law enforcement will not return stolen property if it's not identifiable. मतलब भाई साहब अगर आपकी चीज को आप पहचान नहीं पाते या फिर ऐसा कुछ है नहीं उस पर लिखा हुआ तो आप उस चीज को रिटर्न मतलब लेने का हकदार नहीं है, लाइक that.
Use the engrave it to permanently label all your important items. और यहाँ पर दोस्तों दिया गया है जैसे कि metal, steel, wood, electronics, valuables और कॉल क्या है कॉलेक्टेबल्स, leather, कंप्यूटर, मतलब जहाँ पर भी आप लिखना चाहो। जैसे दोस्तों यहाँ पर ये कुछ चीज़ें दे रखी हैं तो आप इसको कर सकते हो। यहाँ पर दोस्तों डिवाइस के साथ एक एक्स्ट्रा निब दी है जिससे हम वो करते हैं, इसको एनग्रेव करते हैं। पीछे की तरफ देखें तो यहाँ पे भी एनग्रेविट लिखा हुआ है और यहाँ इसके बारे में कुछ जानकारी दी गई है। और यहाँ पर लिखा गया है चाइना का सस्ता माल है। और यहाँ पर बैटरी, बैटरी is not included, मतलब भाई साहब बैटरी इसमें नहीं दी है। तो इसके लिए हम ये डबल ए वाली बैटरी साथ में भैया ड्यूरासेल वाली ले आए हैं, तो इनको लगाकर देख लेंगे। तो अब इसको फटाफट खोल लेते हैं भैया। तो खोलने के लिए भाई साहब कुछ नहीं, सिंपल पैकिंग है। इसको यूं करके ऐसे करके यूं इस तरह भाई साहब ये खुल जाता है। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर ये एक आपका एनग्रेव करके एनग्रेविट करने के लिए जो मेन यंत्र है, और उसके बाद दोस्तों ये कागज़ हटा लेंगे। तो यहाँ पर इसको एक यहाँ पर एक ये निब एक्स्ट्रा यहाँ पर दी है, और भैया पेन कर को हमारो, तो ये यहाँ पर दी है। तो इसको अभी हम साइड में कर लेते हैं। तो दोस्तों बात करते हैं इसके फिजिकल ओवरव्यू की। तो दोस्तों यहाँ पर ये Plastic का बना हुआ है जो कि एक सस्ता Plastic है, मतलब इतना खास मजबूत नहीं है। और यहाँ पर ये बटन दिया गया है जो कि रबराइज्ड है, मतलब rubber का ये एक बटन दिया गया है। यहाँ पर इसके दोस्तों ये मेन पिन है, ये निब है जो भी है यहाँ पर ये दी गई है। और पीछे की तरफ दोस्तों यहाँ पर ये ओपन करने के लिए मतलब बताया गया है कि इस तरह घुमाएं, तो हम इस तरफ ये घुमाते हैं भैया और ऐसे करके ये ओपन हो जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर देखें तो मतलब बैटरी लगाने का ऑप्शन दिया गया है और यहाँ पर पीछे की तरफ भी ऐसे कुछ नहीं है। तो कुल मिला के बैटरी लगाने का जुगाड़ है और तो कुछ नहीं है। तो सबसे पहले हम बैटरी को यहाँ पर निकाल लेते हैं। तो बैटरी निकल जाने के बाद दोस्तों आपको बैटरी कुछ इस प्रकार लगानी है और आपको ये जो प्लस वाला है वो ऊपर रखना है, माइनस वाला नीचे रखना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर एक खांचा दिख रहा होगा और खांचे में ये, ये जो दो दिए गए हैं जो भी उठा हुआ हिस्सा ये सेट होना चाहिए। उसके बाद दोस्तों ये रेडी टू यूज है, आई थिंक बटन दबा के देखते हैं। ओके दोस्तों इसमें मोटर मैकेनिज्म दिया है, आप देख सकते हैं ये गोल गोल करके घूम रहा है। तो चलिए दोस्तों अब अलग अलग चीजों पर एनग्रेव करके हम आनंद उठाते हैं कि क्या मतलब कितना स्टेबल ये प्रोडक्ट है और किन किन चीजों पर हम इससे लिख सकते हैं। सबसे पहले शुरुआत करते हैं हम पावर बैंक से। तो पावर बैंक पर हम BEROJGAR GYANi लिखेंगे यहाँ पर। तो सबसे पहले फटाफट रफ यूज करके देखते हैं।
B E R O J G A R BEROJGAR GYANi। तो दोस्तों यहाँ पर राइटिंग वाइटिंग नहीं बिठा रहा हूँ मैं, बस लिख के देख रहा हूँ कि किस प्रकार का यहाँ पर एनग्रेव इसका होता है। तो आप यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं ये परमानेंटली यहाँ पर इसका एनग्रेव हो चुका है, मतलब ये आपका लेबल लग चुका है, आप इसको मिटा नहीं सकते। अब दोस्तों जैसे कि यहाँ पर मैंने बीजी लिख दिया है और यहाँ पर दोस्तों रियलमी, रियलमी नहीं होना चाहिए दोस्तों, इसको काटो यहाँ से, यहाँ पे होना चाहिए दोस्तों क्या, subscribe me, S U B S C R I B E. तो दोस्तों सब्सक्राइब मी, ठीक है, सब्सक्राइब कर देना। और thank you for two K सब, तो टू के सब्सक्राइबर्स के लिए आप सभी का thank you. Kabir Singh के चश्मे पर ट्राई करते हैं दोस्तों, क्योंकि ये glass पर भी वर्क करता है। तो दोस्तों इसके glass पर भी हम एक छोटा सा बीजी यहाँ पर लिख के देखते हैं। ओके, तो जैसा कि आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर ये बीजी लिख चुके हैं और दोस्तों ये एकदम परमानेंट है, आप इसको मिटा नहीं सकते हो, तो ये काफी अच्छा है। तो चलिए दोस्तों चाकू की धार पर भी लिख देते हैं BEROJGAR GYANi का नाम। तो दोस्तों बात करें अगर हार्ड Metal लाइक दिस, ऐसे हार्ड Metal पर बात करें तो ये बहुत इजीली और अच्छे से लिख पाता है। और सब्सक्राइब द चैनल। तो अगर आप काफ़ी मतलब थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लेंगे तो दोस्तों लिखना और राइटिंग भी आपका अच्छी हो जाएगी, मतलब इजीली लिख पाओगे।
दोस्तों इस डिवाइस से किसी भी Metal पर, Plastic पर, glass पर, rubber पर engraving करना काफ़ी आसान है। इससे जो भी आप उखेरेंगे, engraving का मतलब उखेरना ही होता है, तो वो काफ़ी ईजिली हो जाता है और काफ़ी विजिबल भी यहाँ पर होता है, अच्छे से दिखता भी है। जैसे कि आप देख सकते हैं ये कड़ा मेरी मॉम ने मेरे को गिफ्ट दिया था, यहाँ मैंने मॉम लव यू इन्फिनिटी लिखा है। उसके बाद दोस्तों आप ये Plastic की बोतल देख सकते हैं, इस पर मैंने स्टे फिट लिखा है क्योंकि ये जिम में यूज होने वाली बोतल है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर सोनी ये रिमोट है, उस पर मैंने सोनी एनग्रेव किया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर ये जो कप है, कप पर भी मैंने टी और एक कप बनाया है, तो वाइट होने के कारण ये लाइट में थोड़ा ठीक से दिख नहीं रहा, लेकिन आप कोरी आंखों से इसे देख पाओगे। उसके बाद दोस्तों आप ये glass पर सोमरस लिखा देख सकते हो और ये डिज़ाइन मैंने बनाई है, यहाँ पर एक glass टाइप का बनाया है। और उसके बाद दोस्तों मैंने यहाँ पर एक सिग्नेचर भी किया, तो वो काफ़ी अच्छा ये दिखता है।
उसके बाद दोस्तों ये चम्मच है, चम्मच पर मैंने बीजी लिखा है और ये परमानेंट है दोस्तों, ये मतलब मिटेगा नहीं। उसके बाद दोस्तों कार वाले की पर यहाँ पर कार की लिखा है और कार का एक डिज़ाइन बनाया है। उसके बाद दोस्तों ये है rubber, rubber पर भी यहाँ पर BEROJGAR GYANi मैंने लिखा है। तो leather हुआ, rubber हुआ, इन पर भी ये वर्क करता है। तो एनग्रेव करना काफ़ी आसान है और आप इसका यूज कहीं पर भी कभी भी कर सकते हो।
तो दोस्तों काफ़ी चीज़ों पर हम इससे नाम लिख चुके हैं, लेकिन दोस्तों ये आखिर ऐसे करता किस प्रकार है, तो इसका थोड़ा सा मैकेनिज्म आपको बता देता हूँ। सबसे पहले दोस्तों इसके अंदर एक मोटर लगी हुई है जिससे ये बहुत ही स्पीड से घूमता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर इसकी जो ये निब है, इस पर दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा ये खुरदरा है, एक, एक प्रकार से ये रेगमाल मान लो या फिर मतलब इससे चीज़ें घिस जाती है, क्योंकि ये पूरा यहाँ पर ये Metal का है और इसमें Metal के छोटे-छोटे दाने यहाँ पर निकले हुए हैं। तो जब भी आप इसे यूज करते हो तो दोस्तों इस प्रकार घर्षण की काफ़ी आवाज़ भी आती है। और दोस्तों आप जो भी मटेरियल इस पर यूज करते हैं उसका जो डस्ट पार्टिकल है उस, उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं तो डस्ट पार्टिकल भी यहाँ से निकल जाते हैं। तो ये एकदम पूरा घिसकर यहाँ पर आपका जो नाम है वो एनग्रेव हो जाता है, लिखा आ जाता है। अच्छी बात यह है दोस्तों इसका जो आगे का जो ये निब दिया है, नुक दिया है, जो भी आप इसको बोलना चाहो, अगर ये यूज करते करते घिस जाता है तो दोस्तों इस प्रकार इसको आप खींचकर इसे निकाल सकते हैं। और दोस्तों आप इसको दूसरे निब या इससे हुक से चेंज कर सकते हैं। उसके बाद ये रेडी टू यूज, ये दूसरा वाला लगाकर आप यूज कर सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों क्या ये डिवाइस आपको लेनी चाहिए या नहीं। तो दोस्तों अगर आपको इसकी जरूरत है तो ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, और नहीं जरूरत तो भी ले लीजिए, कहीं ना कहीं काम आ ही जाएगी। क्योंकि दोस्तों अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं जो स्कूल जाते हैं तो उनके टिफिन बॉक्स हुआ, चम्मच हुआ, जो भी आप बेचते हैं उस पर नाम लिख सकते हैं। हेलमेट पर आप भाई साहब हेलमेट रख के भूल जाते हो, कहीं पर कोई चोरी कर ले जाता है, चोरी करने का तो उपाय नहीं है, हेलमेट ले गया तो ले गया, लेकिन फिर भी आप ऑफिस ऑफिस में कहीं रख रहे हैं तो अपना हेलमेट पहचान सकें। मान लो कोई जगह सेम सेम हेलमेट है तो हेलमेट पर आपने इसका इससे नाम लिख दिया, या फिर आप अपने कीज पर, मतलब आप जो जो सरफेस है जैसे कांच हुआ, Metal हुआ, leather हुआ, तो ऐसे मतलब चीज़ों पर आप इससे जगह जगह पर अपना मतलब लेबल लगा सकते हैं, अपना नाम उखेर सकते हैं। बात करते हैं दोस्तों इसकी प्राइस की। तो दोस्तों प्राइस के बारे में क्या बताऊं, ये अगर आप पिज्जा खाने जाते हैं तो भाई साहब एक पिज्जा में आप तीन ऐसी डिवाइस ऑर्डर कर सकते हैं। चलिए ठीक है, और बताता हूँ, अगर आप एक मूवी हॉल में जा रहे हैं तो दोस्तों मूवी हॉल में भी आपका खर्चा लगभग पंद्रह सौ रुपये हो जाता होगा अगर एक बढ़िया जगह जा रहे हो तो। तो दोस्तों उतने में आप लगभग, अम, क्या कहते हैं सात डिवाइस ये ले सकते हैं, सेवन।
अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, जोड़ गुणा बाकी भाग हैंड टेन करके आप ये अनुमान लगा सकते हैं। बाकी प्राइस आपको जानी है तो दोस्तों मैं लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पर जाकर आप ये डिवाइस खरीद सकते हैं, आप चाहें तो इसे ले सकते हैं, काफ़ी सस्ता है। और दोस्तों फिर भी अगर आपके कोई सवाल हैं इस डिवाइस को लेकर तो आप बेफिक्र कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। And again I want to say thank you very much for 2000 subscriber. I hope दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, नमस्कार, जय हिंद।